नमस्कार दोस्तों क्लास सेवांत महाराश्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चाप्ट नुम्बर त्री HCF एंड LCM इसमें अभी प्रेक्टिस इट 14 में क्वेशन नुम्बर त्री चल रहा है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी कौन रोध है कि चानल को सबस्क्राइब करें लाइक शेर करें और बेल आइकान प्रेस करें जिसे की आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए अभी क्वेशन नुम्बर थर्ड में जो फर्स्ट क्वेशन है वो है देकि 36 और 42 इनका हमें LCM पाइंट करना है तो 36 और 42 इन दोनों नंबर्स को जब तक सेम नंबर से डिएड़ होता है दोनों को उससे डिएड़ करना है तो इन दोनों नमबर्स को 2 से डिएड होगा 2 वंजा 2, 2 8 जा 16 2 2 जा 4, 2 वंजा 2 अब 18 और 3 इन दोनों नमबर्स को 3 से डिएड होगा 3 6 जा 18, 3 7 जा 21 अब 6 और 21 इन दोनों को किसी भी नमबर से अब डिवाइड नहीं होगा तो अब हमें 2 और 3 और 6 7 का मुल्टिप्लिकेशन करना है तो 2 इन दो 3 इन दो 6 इन दो 7 तो 2 त्रिजा 6, 6 इन दो 6, 36 मुल्टिप्लाइड बाई 7 7 जा 42, बारो 4 7 त्रिजा 21, प्लस 4, 25, 252 इस दे ल्सेम अब 36 एड 42 नेक्स्ट जो नमबर्स हैं वो हैं 15, 25 और 30 अब इन तीनों नमबर्स को अगर हम देखें तो 5 से डिवाइड होता है तो 5 से डिवाइड करना है 5, 3, 15 5, 5, 25 5, 6, 30 अब 3, 5 और 6 इन तीनों नमबर को किसी भी नमबर से डिवाइड नहीं होता तो फिर हमें 2 दो नमबर चेक करना है 3 और 5 या 5, 6 या फिर 3, 6 अब 3, 5 को भी किसी नमबर से डिवाइड नहीं होता 5, 6 को भी नहीं होता और 3, 6 इन तो नों को 3 से डिवाइड होता है तो हमें 3 से डिवाइड करना है इन दो नमबर्स को तो 3 वनजा 3 5 as it is लिखिये और 3 to the 6 अब 5 और 2 इन दो नों को किसी नमबर से डिवाइड नहीं होता तो अब हमें डारेक्टरी लिखना LCM अब यहाँ पे जो दो नमबर्स हैं और यहाँ पे जितनी नमबर्स हैं उनका हमें मुल्टिप्लाय करना है तो 5 इन टू 3 इन टू 1 लिखने की जरूरत नहीं है 5 इन टू 2 लिखिए 5 इन टू 3 15 और 5 इन टू 2 10 10 इन टू 15 आंसर होगा 150 तो 150 15, 25 और 30 इन तीनों नमबर्स का जो है वो LCM होगा अभी जो next question है उसमें है 3 नमबर्स 18, 42 और 48 8 तो अब यहाँ पे हम तीनों नमबर्स यहाँ पे लिखेंगे 48, 18 अगर यहाँ पे लिखेंगे तो हम इनका जो LCM है यही पे हम find कर लेते हैं तो अब तीनों नमबर्स को 2 से divide होता है तो हमें 2 से divide करना है 2 2s are 4 2 1s are 2 2 2s are 4 2 4s are 8 2 9 जा 18 अब तीनों नमबर्स को 21, 24 और 9 तीनों को 3 से divide होता है तो फिर 3 से करें 3 7 जा 3 8 जा 3 3 जा अब तीनों नमबर्स को किसी नमबर्से divide नहीं होगा दोनों नमबर्स को भी किसी नमबर्से आप divide नहीं होगा तो हमें इन दोनों का और इन से भी का multiply करके LCM find करना होता है 2 into 3 into 7 into 8 into 3 तो 2 into 3 यहां पे होगा 6 6, 7 जा 42 multiplied by 8 into 3 या फिर ऐसे भी कर सकता है 42 को 3 से multiply करेए फिर 8 से multiply करेए तो अगर हम 3 से multiply करेंगे तो 3, 2 जा 6, 3, 4 जा 12 अब 126 को 8 से multiply करेए 8, 6 जा 48 बारो 4 होगा 8 जा 16 16 प्लस 4 20 20 को हमें 0 लिखना है बारो 2 8 जा 8 प्लस 2 10, 1008 जह है वो इन तीनों नमबर्स का LCM होगा 4, 12 और 20 इनका हमें LCM find करना है तो अब तीनों नमबर्स को 2 से divide होगा तो हमें 2 से divide करना है 2, 2 जा 4, 2, 6 जा 12, 2, 10 जा 20 अब और तीनों को 2 से divide होगा तो 2, 1 जा 2, 2, 3, 6, 2, 5 जा 10 अब 3 और 5 को किसी नमबर्स से divide नहीं होता तो हमें LCM के लिए 2 इन्टू 2, इन्टू 3, इन्टू 5 लिखना है तो यगा 2 इन्टू 2, 4, 3 इन्टू 5, 15, 15, 4, जा अंसर होगा 16 अब जो question number 5 है इसमें हमें 4 numbers है 25, sorry 24, 40, 80 और 1, 20 अब देखें 4 numbers होगा तो कैसे हमें LCM find करना है तो 4 numbers को हमने यहाँ पे लिख लिया है अब सबसे पहले 4 numbers को सभी numbers को जिस numbers से divide होता है उस numbers से हमें divide करना है तो 24, 40, 80 और 1, 20 चारो numbers को 2 से divide होगा 2, 1 जा 2, 2 जा 4 2, 2 जा 4, 2, 4 जा 8 यहाँ पे 0, 2, 6 जा 12 फिर और सभी को 2 से divide होगा तो 2, 6 जा 12 2, 10 जा फिर और 2, 2, 2, 2, 3, 6 और सभी को 2 से divide होता है तो 2, 3, 6, 2, 5, 10 2, 10 जा 20, 2, 15 जा 30 अब 4 नमबर को divide होने के बाद 3-3 numbers देखना है जिन से या जिनको किसी number से divide होता है अब अगर हम देखें तो 5, 10 और 15 इन तीनों numbers को 5 से divide होता है तो हमें पहले 5 से divide करना है तो 5 से divide करने के बाद देखें 3 as it is लिखना है 5 जा 5 5, 2 जा 10 5, 3 जा 15 अब दोज़ा numbers को तीनों को divide हो गया अब इन दो numbers को 3 से divide होगा तो 3 जा 3 1 as it is 2 as it is 3 जा 3 अब हमें लिखना है LCM तो यह जो LCM होगा यहां पर left hand side के और right hand side के यह जो numbers है इन सभी का हमें multiply करना होता है तो 2 into 2 into 2 3 times है 5 into 3 into और इक यहां पर 2 है तो 2 into 2 4 4 into 2 8 8 into 4 40 multiplied by 3 into 8 into 5 40 3 into 2 6 40 into 6 240 240 240 is the LCM of 24, 40, 80 and 120 next question देखे find the smallest number which when divided by 8, 9, 10 15, 20 gives the remainder of 5 every time तो question का meaning हम पहले समझ लेते हैं कि ऐसा smallest number find करिए जिस number को 8, 9, 10, 15, 20 मतलब 8 से divide करेंगे फिर 9 से 10 से 15, 20 इन सभी नमबर से एक एक बार हम divide करें तो हमें हर टाइम remainder जो हैं वो 5 ही मिलना चाहिए ऐसा number जिसे हम 8 से divide करेंगे remainder 5 9 से divide करेंगे तो भी remainder 5 10 से divide करेंगे तो remainder 5 15 से divide करेंगे तो remainder 5 ऐसे हमें जो number smallest हो वो find करना है तो आप देखिए LCM क्या होता है अगर समझो हमने एक number ले लिया 4 और 6 इन दोनों का LCM 12 होगा तो LCM 12 है इसका मतलब कि LCM को हम अगर 4 से divide करते हैं तो remainder 0 मिलेगा 6 से divide करते हैं तो भी remainder 0 होगा लेकिन remainder जो LCM जो number है वो number ऐसा है कि 4 और 6 इन दोनों से दोनों number से जिन number को divide होता है उन सभी में smallest 12 है तो अगर हम ऐसा कहें कि 4 और 6 से divide करने के बाद remainder हर टाइम दोनों time 3 मिले ऐसा smallest number कौन सा है तो अभी हमें क्या करना है 12 में 3 प्लस करना है तो यह होगा 15 अब 4 से divide करिए 4 तरी जा 12 remainder 3 मिलेगा 6 से divide करिए 6 तूज़ा 12 remainder 3 ही मिलेगा तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमें यहां पे क्या करना है 8, 9, 10, 15, 20 इन सभी का हमें ELCM point करना है जिससे कि हमें सबसे smallest number ऐसा मिले जिसको इन सभी नंबर से divide होगा और जो नंबर आ गया उसमें हमें प्लस 5 करना है तो प्लस 5 करेंगे तो remainder हमें 5 मिल जाएगा तो अब पहले सबसे पहले हमें इन सभी का ELCM find करना होगा तो 1, 2, 3, 4, 5 5 numbers है 5 के सभी numbers से 5 जितने numbers है इन सभी को किसी भी numbers से divide नहीं होता है क्योंकि 9 को 3 से होता है लेकिन 8 को नहीं होता है तो 5 को किसी भी numbers से divide नहीं होगा 5 नंबर को अब फिर इन में 4 चार लेना है तो 8, 10, 20 9 को 15 के होगा लेकिन इन को नहीं होगा और इन 3 को 2 से होगा तो 4 नंबर को भी किसी नंबर से divide नहीं होगा कोई भी 4 नंबर 1, 2 लेते हैं ये 3 तो दूसरा अब कोई है नहीं 5 से divide होने वाला 8, 9 है तो 8, 10, 20 2 से divide होता है 2 से इनको तो आब 9, 15 इनको 3 से होता है, तो आप 4 चारों नमबर को नहीं होता है, तो 3-3 की पेर लेजिए, 9 के साथ 15, ये दो ही आते हैं, 3 से डिवाड होने वाले, तो आप 2 से डिवाड होने वाले, 8, 10 और 20, इन तीनों को 2 से डिवाड करें, 2, 4 जा 8, 9 को आजटीज रखे, 2, 5 जा 10, 15 जा 20, अब 5, 15 और 10, इन तीनों नमबर को 5 से डिवाड होगा, तो दो जो बागी के नमबर हैं, उनको आजटीज रखना है, 4 और 9, 5 जा 5, 5, 3 जा 15, 5, 2 जा 10, अब दो दो नमबर लेना है, तो 9 और 3 को 3 से होता है, लेकिन 4 और 2 को 2 से होगा, तो 2 से, 2 जा 4, 9 जा 4, 9 जा 2, 1 जा 3, 2 जा होगा, तो 2 से रखना है, 3, 3, 9, 1 से रखना है, 3, 3, 3, 1 से रखना है, अब हमें LCM जो है, लेना है, तो LCM के लिए हमें, इन से भी का 2 into 5 into, 2 into 3, into 2 into 3, अब इनका हमें मुल्टिप्लाइ करना है, तो 2 into 5, 15, sorry, 2 into 5, 10, 10 into, 2, 20, 3 into 3, 9, 9 into 2, 18, 18, 18 से मुल्टिप्लाइ करेंगे, 18 into 2, 36, और एक यहां पर 0 लिखना है, तो 360, तो smallest number, वी बाए, smallest number, which when divided by, all these numbers, we get 5 as remainder, every time is, 360 plus 5, is equal to 365, तो 365, तो 365 जो है, वो answer होगा, तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, अभी और 5 questions जो है, वो, remaining है, practice at 14 के, इसमें एक question है, reduce the fractions to lowest terms, 348 divided by 390 ऐसे question दिये गए है, और कुछ word problem है, जिनमें हमें LCM लेना होता है, HCF लेना होता है, तो word problem में HCM कभी लेना होता है, LCM कभी लेना होता है, यह भी concept हम देखेंगे, बहुत से competitive examination में भी, HCF और LCM का है question पूछा जाता है, तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, आगे का जो part है वो next video में हम लेंगे, ठीक है, thank you, कभी हें इतना है, सक्ष duy दोस्तों ही जो जो होता है and 될 होता है friend